हिंद साथियों, दसवीं कक्षा के छात्रों के लिए वर्णिका बुक से फाइव चैप्टर, जिस चैप्टर का नाम है धरती कब तक घूमेगी, का objective question लेकर आया हूं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और चलिए इस ऑब्जेक्टिव को मैं कराएं और आप आसानी से आंसर को देखिए और समझिए और याद कीजिए। व्यू ऑफ एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन क्या होगा, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या होगा। धरती कब तक घूमेगी शीर्ष कहानी के कहानीकार कौन है? तो धरती कब तक घूमेगी शीर्ष कहानी के कहानी कहानीकार सावर दैया है, ठीक है ना। कौन है? तो सावर दैया, याद रखिएगा। धरती धरती कब तक घूमेगी शीर्ष कहानी के प्रमुख पात्र कौन है? तो शीर्ष कहानी के प्रमुख पात्र कौन है? तो शीर्ष कहानी के प्रमुख पात्र आपको याद रखिएगा सीता है। कौन है? तो सीता है, याद रखिएगा। धरती कब तक घूमेगी कहानी, धरती कब तक घूमेगी कहाँ की कहानी है? तो ये राजस्थान की कहानी है। कहाँ के दोस्तों कहानी है? तो ये राजस्थान की कहानी है, याद रखिएगा। धरती कब तक घूमेगी, धरती कब तक घूमेगी कहानी में किसकी प्रधानता दी गई है? धरती कब तक घूमेगी कहानी में किसकी प्रधानता दी गई है बताइए? तो नारी की प्रधानता दी गई है। किसकी प्रधानता दी गई है? तो नारी की प्रधानता दी गई है। सीता के बड़े लड़के का नाम क्या था? सीता के जो बड़ा लड़का था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम जो था कैलाश था। क्या था? तो कैलाश था, याद रखिएगा। सीता के कितने लड़के थे? तो सीता के याद रखिएगा तीन लड़के थे। कितने लड़के थे? तो सीता के तीन लड़के थे। होली किस महीने में आ किस महीने में होता है? माने होली किस महीने में मनाया जाता है, किस महीने में होता है? तो बताइए होली किस महीने में होता है? तो होली होता है फल्गुन में, जिसको फागुन बोलते हैं, फल्गुन में होता है, ठीक है ना। कैलाश की पत्नी का नाम क्या था? कैलाश की पत्नी का जो नाम था वो क्या था? तो पहला कैलाश की पत्नी का नाम क्या था? आठ का क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। तो कैलाश की पत्नी का नाम जो था वह राधा था। क्या था? राधा। क्या था? तो राधा था। सीता के सबसे छोटे लड़के का नाम क्या था? सीता के सबसे छोटे लड़के का नाम क्या था? तो सीता के सबसे छोटे लड़के का नाम जो था ना बिज्जू था। क्या था? बिज्जू। नारायण की पत्नी का नाम क्या था? नारायण जो थी ना उसकी पत्नी का नाम, पत्नी का नाम क्या था? तो पत्नी का नाम जो था ना नारायण की पत्नी का नाम भंवरी था। भंवरी, भंवरी था उसका पत्नी का नाम।
बिरजू की, बिरजू की पत्नी का नाम क्या था? बिरजू की जो पत्नी थी ना उनका नाम क्या था? तो बिरजू की जो पत्नी थी उनका नाम पुष्पा था। क्या था? तो पुष्पा था, पुष्पा तो याद रखिएगा। सीता के अनुसार क्या सिकुड़ गया? सीता के अनुसार क्या सिकुड़ गया? तो सीता के अनुसार जो था ना वो घर सिकुड़ गया। क्या सिकुड़ गया? घर सिकुड़ गया। यानी ये आंसर होगा, आंसर आपका प्रोवाइड कर दिया गया, सी ए आंसर होगा, याद रखिएगा ए आंसर होगा इसका, ये आंसर आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। कैलाश ने अपनी माँ सीता को कितने रुपये प्रति माह देने के लिए कहे कहा? प्रति माह देने के लिए कितने रुपये कहा था सीता ने अपने माँ को? तो पचास रुपये, याद रखिएगा, पचास रुपये देने के लिए कही थी। किसने कहा था? कैलाश ने अपनी माँ सीता को कितने रुपये देने की प्रति माह कहा के लिए कहा था? तो पचास रुपये। किसके भीतर आंसुओं का समुद्र भर गया? माने किसके भीतर आंसुओं का समुद्र भर गया, ये क्वेश्चन है। तो किसके भीतर आंसुओं का समुद्र भर गया? तो याद रखिएगा सीता के, याद रखिएगा किसके? तो सीता के, सीता याद रखिएगा। नारायण की पत्नी अपने लड़के के जन्मदिन पर सीता को क्या भेजी थी? माने नारायण की जो पत्नी थी अपने लड़के के जन्मदिन पर सीता को क्या भेजी थी? तो रसमलाई भेजी थी। क्या भेजी थी दोस्तों? तो रसमलाई, याद रखिएगा, रसमलाई भेजी थी। क्या भेजी थी? तो रसमलाई भेजी थी, याद रखिएगा रसमलाई। सीता कितने दिन एक लड़के के पास रहती थी? कितने दिन एक लड़के के पास रहती थी? माने जो सीता थी वो कितने दिन एक लड़के के पास रहती थी? तो एक एक महीना। कितने महीना? तो एक एक महीना, याद रखिएगा। राधा ने सीता के लिए क्या बनवाया था? तो राधा ने सीता के लिए क्या बनाया था? तो दाल का हलवा बनाया था। क्या बनाया था? तो दाल का हलवा, याद रखिएगा, दाल का हलवा बनाया था। क्या बनाया था? तो दाल का हलवा। सीता अपने को मानती थी, क्या मानती थी? तो भिखारिन मानती थी। क्या मानती थी? तो भिखारिन मानती थी। क्या मानती थी सीता अपने को? तो भिखारिन मानती थी, याद रखिएगा। तीन बेटे की माँ है, तीन बेटे की माँ है, तीन बेटे की माँ कौन है? तो सीता है। कौन है? तो बी आंसर होगा। कौन है? तो सीता है, याद रखिएगा। कौन है? तो सीता है।
सावरदैया भाषा में सफ, सावरदैया डैश भाषा में सफल कहानीकार है, तो ये राजधा-, राजधानी सॉरी राजस्थानी भाषा में ये सफल कहानीकार है। राजस्थानी एक कहानी है सावरदैया की कहानी जो पृथ्वी कब तक घूमेगी, ये राजस्थानी स्टोरी है। कैलाश ने अपने भाइयों को कब बुलाया? कैलाश ने अपने भाइयों को कब बुलाया? कैलाश अपने भाइयों को कब बुलाया? तो सुबह में बुलाया। कब बुलाया? तो सुबह में, याद रखिएगा सुबह में बुलाया। पृथ्वी, पृथ्वी कब तक घूमेगी किस, किस लेखक द्वारा अनुदित है, माने किसके द्वारा ये लिखा गया है? तो ये किसके द्वारा लिखा गया है दोस्तों? तो ये किसके द्वारा लिखा गया है जल्दी से बताइए। तो ये सावरदैया, सावर जो दैया है ना, इनके द्वारा लिखा गया, यानी बी आंसर होगा सावरदैया के द्वारा लिखा गया, ठीक है ना। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। तो तब तक के लिए बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना। Thank you for watching this video and share and subscribe. Have a nice day.